तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे मर्न स्टेक डेवलप्मेंट के बारे में कुछ टाइम पहले मैंने एक वीडियो बनाया था फुल स्टेक डेवलप्मेंट के बारे कि फुल स्टेक डेवलप्मेंट क्या होता और कैसे बने तो यह उसके continuation में part 2 है, इसमें बताऊंगा कि अपन modern full stack developer कैसे बन सकते हैं, highly powerful developer कैसे बन सकते हैं, तो मेरा नाम है मुकेश, तो शुरू करते हैं, जो मर्न stack है वो चार technology से बना होता है, mongodb, express, react और note, तो मैं इससे पहले तुम लोगों ने सुना होगा mean stack developer के बारे में या lamb stack developer जो mean stack है, उसमें angular को मैं react से replace कर रहा हूँ, और मैं बताता हूँ कि मैं क्यों replace कर रहा हूँ, ठीक है, सबसे पहले बात करते है, mongodb और express, m, e, ठीक है, m, e के बारे में बात करें, फिर r पे आएंगे, फिर n पे आएंगे, ठीक है, यह नहीं तो पहले सबसे पहले अपन react के बात कर लें, इन चार technology में जो front end के पार्ट है, फिर back end के पार्ट पे आते हैं, तो front end में इसमें react आता है, ठीक है, सबसे बहले react क्या, react जो है फेस्बुक ने बनाया था, तो react, react जो है, एक component based front end framework है, इसमें web page जो होता है, बहुत सारे component से बना होता है, जैसे की navigation का component हो गया, footer का अलग-अलग component हो गया, बहुत सारे component से बना होता है framework, और react के तो वैसे तो बहुत सारे advantages है, जो main advantage है, react जो हम लोगों को प्रवाइड को इंट्रो डूँँगा, देखो virtual dom, जो actual dom होता है, वैब page में, देखो react क्या करता है, behind the scene, background में virtual dom कर देता है, copy create कर देता है, original dom के, फिर हम लोग जो भी change करता है, अपने actual dom में, तो फिर एक new dom create होता है, फिर new dom से original dom compare होता है, जैसे, तो तुम लोगों को एक example देता हूँ, मै जैसे compare होता है, ठीक है, compare में जो चीज़ चेंज होती है, वही चीज़ जो है, actual dom में react change करता है, पूरा dom को change नहीं करता है, यह एक advantage है, जो को example के समझाता हूँ, मैं virtual dom क्या है, जैसे कि एक component है, जैसे कि navigation bar है, उसमें से छोटा सा एक home section है, home section में मैंने को change किया, ठीक है, तो old virtual dom और new virtual dom में comparison हुआ, तो देखा कि, भाई react ने देखा कि, अरे सिर्फ home change किया, तो मैं actual dom में सिर्फ home को ही replace करूँगा, बजार पूरे virtual dom को replace करने, पूरे dom, actual dom को replace करने के जगा, उसमें सिर्फ home component को change किया, तो इससे web page बहुत fast काम करता है, react यह बहुत advantage है, यह virtual dom प्रवा है, एकदम आसान, react में jsx यूजाता है, almost almost javascript है, वो, jstml और javascript के बीच में ही, तुम लोग curly braces डालके javascript लिखना सिरू कर सेगे, एकदम बहुत flexibility प्रवाइड करता है, और learning कर बहुत easy है, अगर तुम लोग beginner हो, तो तुम लोग को javascript आता है, तो react में बहुत तुम reasons है, एक AngularJS, तो Angular के दो versions है, AngularJS और Angular 2+, ठीक है, तुम लोग कोई companies, AngularJS use करती है, कोई 2+, यूज करती है, तुम लोग क्या पढ़ोगे, और Angular इतना heavy framework है, तो थोड़ा बहुत क्या है कि powerful है, अबर थोड़ा बहुत slow है, जितना कि मैंने उसको use किया है, इसी तरह react का learning करके है बहुत easy AngularJS है, तो react बहुत अच्छी choice है, और react के उपर बहुत सारे अच्छे अच्छे tools भी बने है, react native से तुम लोग native development mobile बना सकते हो, तो react बढ़ना बहुत advantage है, इसके लाबा front end में सिर्फ react बहुत रहा हूँ, तो हम लोग तो भाई, एक UI का framework तो पढ़ते ही है, framework में जै material UI popular, तो हम लोग screen पर देख सकते हो, अगर किसी को bootstrap यूज़ करना तो bootstrap भी यूज़ कर सकते हो, screen पर देख सकते हो, bootstrap यह वाला framework जो है, लोग यूज़ करते हैं bootstrap भी, बट सबसे popular है material UI framework, Google का material design यूज़ करता है, तो हम लोग उने front end, तो यही था modern front end developer, ठीक है, यह modern front end developer का पार्ट है, इत्ता पार के तुम लोग front end developer बन जाओगे, मस react developer बन जाओगे, अच्छा react developer बनोगे, तो react developer कही अलग से jobs होते हैं, modern react developer जो है, इनके भी अलग से jobs होते हैं, तो react का तो भाई बहुत बात कर लिया, अब बाकी तीन technology पर आते हैं, mongodb, express और node, ठीक है, तो हम लोगों ने month stack में से R के बारे में discuss कर लिया, तो तुम लोगों को समझ में आगा है, एक भी फिंटो तो पता चल गया हो कि react क्या है, तो m के बारे में बात करें, mongodb के लिए तुम लोगों SQL नहीं पढ़ना पड़ेगा, mongodb के अपने खुद के queries होते हैं, उसका documentation है, बहुत easy language है, और सबसे बड़ी बात है, में मान stack की, तुम लोगों को पूरे-पूरे stack में सर्फ एक ही language पढ़ना पड़ेगी, और वो है javascript, और इसलिए ये बहुत मतलब जल्दी से जल्दी तुम लोगो full stack developer बनना है, तो man stack बहुत ही बड़ी है, और बहुत ही powerful stack है, अभी तक 2018 की बात करूं, और बहुत सारे job opportunities है, react के individually बहुत सारे opportunities है, नोट के तो भाई, नोट तो सबको मार रहा है है, तो node.js के बारे में बात करें, तो देखो, node.js जो java script आता है, वो लोग directly server side language में node.js prefer करते हैं, और easily server side, बहुत fast भी है node.js, और बहुत मस्त है, और जो express.js है, वो जान है node.js की, बिना node.js अकेले में use नहीं होता है, node.js npm node package manager के साथ आता है, उसमें बहुत सारे package हैं, वो भी साथ में use होते हैं, तो package हैं काम आसान करते हैं, और express जान node.js की, दोनों साथ में use होते हैं, express node.js के top में node.js यूज़करके framework बना है, मतलब node.js express के बिना तो use होता ही नहीं है, express बहुत सारे features प्रुवाइड करता है, जैसे routing को अग्दम हलवा बना देता है, और बहुत सारे features प्रुवाइड करता है, तो express और node.js दोनों technology बोलो जो भी बोलो तो यह सरवर साइड में Node.js जिसको जावा स्क्रिप्ट आता है तो उनके लिए तो हलवा ही है सीखना तो फूरे स्टैक में हम लोग सबकी बात कर लिया हम लोग मॉंगोडी भी समझ गया हम लोग में एक्स्प्रेस समझ गए हम लोग रियाक्ट तो बहुत ज्यादा डियप्स में समझ लिया और नोट समझ लिया कि क्या होता है तो यह था मान स्टैक डेवर्पेंट के बारे में यह पूरे स्टैक को मतलब जो है पूरे फ्रॉड जावा स्क्रिप्ट यूज होते है तो अघ्रती होती होती है यह सब यह तूल की तरह ना उसको तोल की तरह हैं उसको यूज करो अगर तुम लोग बो लगए एंग जगा मैं कर तो वियूज कर सकता हूं अब देखो विव बहुत फ्यूचर में ट्रेंडिंग में अभी तो 2018 की बात में तो रियक्ट बहुत पॉपलर है और रियक्ट पड़ो तो तुम लोग ने टिव मोबाइल साहिब भी बना सकते हो तो इसलिए तो मैंने अंगुलर को रिप्लेस कर दिया क्योंकि अंगुलर में दो वर्जिन थे बहुत बड़ा फ्रेम वाता रियक्ट बहुत हैंडी आता है और बहुत इजी उसका लर्निंग कर जैसे एक्स बहुत मज़ेदार लेंग्वेज है और जैसे बहुत जावास्क्रिप्ट ही है तुम लो यूट्यूब के लिए जावास्क्रिप्ट से रेलेटेड तो तुम लोग में इसे पूछ सकते हो और इन सब फ्रेम वर्ज के भी मैं लिंक दे दूँगा तुम लोग देख सकते हो और यूट्यूब पर सेर्च करना ना मनस्टैक के बारे में तो तुम लोग को में भी वीडियो तो हम लोग को मजा होगा तुम लोग ने कुछ नया सीखा होगा इसमें मनस्टैक के बारे में तो मिलता हूं तुम लोगों से मैं next वीडियो में अच्छा जो ये एक चीज़ बताना भूल गया जो हम लोग नोड्यास अगर यूज कर रहे हैं ना और मॉंगोडी यूज़ कर रहे हैं Node.js करके package यूज़ होता है वह भी बहुत powerful handy आता है तो बिना Node.js और MongoDB यूज़ करते हो तो Mongoose करके package Mongoose को अपने queries होते हैं जो काम सरल बनाते हैं Mongoose अपना powerful package नफियम package है बिना उसके तुम देखना बहुत बहुत सब लोग यूज़ करते हैं और बहुत अच्छा है Mongoose package और भी पकेज हैं यसे Mongo.js वो सब यूज़ नहीं होते है Mongoose package Node.js के साथ यूज़ होते हैं अगर MongoDB यूज़ कर रहे हो तो तुम लोग है ना MongoDB JSON format follow करते है store करने के लिए data को JavaScript Object Notation जो कि तुम लोग को JavaScript आता होगा तो सब तुम लोग समझ जी गए हो गया ना तो मिलते हैं next video में